अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel. जी तो सब कैसे हैं? उम्मीद है सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। और अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो मेरी वीडियोस को आप ज़रूर शेयर किया करें और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताया करें। और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और इसको शेयर भी करें। और चलें ठीक है, अभी हम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो let's see कि आज हम क्या बनाने जा रहे हैं। आप मुझे इसका फीडबैक ज़रूर दीजिएगा।
जी तो यहाँ पर मैं स्लीव का डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने कपड़ा ले लिया है। ये मैंने कटिंग की है फ्रंट साइड से एट इंचज़ है और उसकी लेंथ जो है वो नाइनटीन इंचज़ है। आप अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक भी ले सकते हैं जितनी आपको रिक्वायरमेंट है। अभी फोर इंचज़ के मार्जिन से मैं यहाँ पे निशान लगा दूँगी और ये मैं आगे से ये कपड़ा कट कर दूँगी क्योंकि इसी के ऊपर हम अपना डिज़ाइन रेडी करेंगे। जी, ये फ्रंट वाला साइड है, ये मैं एक साइड पे अभी रख लूँगी। अभी ये जो स्लीव का कपड़ा है इसके ऊपर मैं लेस है, ये मेरे पास ये जॉइंट लेस है, ये लेस है इसके ऊपर मैं लगाऊंगी और इसकी सीधी साइड नीचे रख दूंगी और उल्टी साइड इसके ऊपर रखूँगी और यहाँ पर किनारे पे एक सिलाई लगा लूँगी। सिलाई आप ध्यान रखिएगा कि डिज़ाइन के बिल्कुल दरमियान में सिलाई आनी चाहिए। एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर लूँगी। अब इसको फोल्ड करके इसके ऊपर एक और मैं सिलाई लगा लूँगी बिल्कुल बारीक किनारे पे। ये सिलाई लगाने के बाद अभी जो दूसरा कपड़ा हमने फ्रंट का कपड़ा हमने कटिंग किया था चार इंचज़ का, उसको आगे सिलाई लगा लूँगी। इसको इसके ऊपर रख के तो इसको भी इसके ऊपर मैं जॉइंट कर लूँगी। और इसको भी ऐसे ही करेंगे जैसे मैंने दूसरे पहले साइड पे किया था, इसके ऊपर रख के इस तरह बारीक सिलाई लगा लूँगी मैं। ये सिलाई लगाने के बाद अभी हम मैंने ये कपड़ा लिया है एक और ये मैंने चौरस पीस काट लिए हैं। ट्रायंगल ट्रायंगल इनका हम रेडी करेंगे। ये टू इंचज़ इसकी विड्थ है और टू इंचज़ इसकी लेंथ है। अभी इस तरह बड़ी इसको मेजरमेंट करके इसको आप ट्रायंगल रेडी कर लें। ये इनके ऊपर मैं सिलाई लगा रही हूँ। ये सिलाई लगाने के बाद इनको रेडी करने के बाद फिर दोबारा मैं इनकी लेस तैयार करूँगी। वन बाय वन करके आप इनको रेडी कर लें। अब ये रेडी करने के बाद मैं इनको एक दूसरे के ऊपर रख कर सिलाई लगा रही हूँ जिसके जिसके लिए हमें लेस तैयार करनी है। और ये आपकी अपनी मर्ज़ी, आप इनको थोड़ा बड़ा करके भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं इनको मीडियम साइज़ में कर रही हूँ, ना बहुत ज़्यादा छोटे और ना बहुत ज़्यादा बड़े। ये देखें, ये हमारी लेस तैयार हो गई है। एक्स्ट्रा कपड़ा मैंने कट कर दिया है। अभी ये स्लीव का जो चार इंचज़ वाला हमारा जो कपड़ा है इसके ऊपर रख के मैं दो इंचज़ के मार्जिन पे निशान लगा लूँगी।
ये दो इंच के मार्जिन पे मैंने इसके निशान लगा लिया है। निशान लगाने के बाद इस तरह सीधी लाइन लगा लें। और सीधी लाइन लगाने के बाद ये जो ट्रायंगल की लेस हमने तैयार की, अगर ये आपने ये ट्रायंगल का जो शेप है वो नीचे करनी है तो फिर आप ऊपर करेंगे। और अगर ऊपर की तरफ़ आपने शेप करनी है तो फिर इनको आप नीचे रखेंगे और ये सिलाई के ऊपर बारीक आपने सिलाई लगा लेनी है। जो सिलाई इसकी लगी है ना, उसके ऊपर ऊपर आपने सिलाई लगानी है, बिल्कुल नीटनेस के साथ। और अब इसको फ़ोल्ड करेंगे इस तरह इस तरह फ़ोल्ड करके इसके ऊपर मैं एक और सिलाई लगा लूँगी। और ये मेथड बहुत ज़बरदस्त है, मीनिंग आपको कटिंग नहीं करना पड़ेगा, नीचे से आपका एक्स्ट्रा रफ़ कपड़ा आपको नज़र नहीं आएगा और ये मेथड बहुत ज़बरदस्त है। फिर वो जोड़ डल जाते हैं कपड़े के ऊपर, तो इस वजह से मुझे जोड़ नहीं डालने क्योंकि स्लीव का डिज़ाइन है। यही आप अपने ट्राउज़र पे, अपने प्लाज़ो पे बना सकते हैं। अब ये देखें, ये कितनी नीटनेस आ गई है। बैक साइड से आप देखें, कोई जोड़ नहीं है, कुछ नहीं है। और ये देखें, अभी इसके आगे मैं लेस है मेरे पास, ये लेस लगाऊंगी। इस लेस को मैं जो इसका इसका उल्टी साइड में नीचे रखूँगी, सीधी साइड सॉरी नीचे रखूँगी, उल्टी साइड इसके ऊपर रखूँगी। और ये दो इंच चौड़ा कपड़ा है मेरे पास, जिसको हम पलटा बोलते हैं या फैशन स्ट्रिप बोलते हैं, वो इसके ऊपर इस तरह करके मैं लगाऊंगी बिल्कुल बारीक सिलाई के साथ। इस तरह इसके ऊपर मैं सीधी सिलाई लगा दूंगी इसके ऊपर रख के। एक्स्ट्रा कपड़ा और एक्स्ट्रा लेस मैं कट कर दूंगी। अब इसको फोल्ड करूंगी, फोल्ड करके इसके ऊपर एक और इसके किनारे किनारे पे मैं सिलाई लगा दूंगी। जी, सबसे पहले मैं इसके किनारे पे सिलाई लगाऊंगी, बिल्कुल सीधी और बारीक। ये किनारे पे सिलाई लगाने के बाद अभी मैं इसको फ़ोल्ड करूंगी। ये देखें, इसको फ़ोल्ड करूंगी नीचे से, इसको फ़ोल्ड करके और ये जो ट्रायंगल के ऊपर मेरी सिलाई लगी हुई है बिल्कुल इसके ऊपर सिलाई लगा दूंगी। बिल्कुल आगे पीछे नहीं होनी चाहिए सिलाई, क्योंकि फिर वो नीटनेस नहीं आएगी उसमें। अब ये मेरे पास पर्ल्स हैं, ये ट्रायंगल चूँकि ऊपर की तरफ से हैं तो ये आ, इनके ऊपर मैं इनको इनकी खूबसूरती को बढ़ाने के लिए इनके ऊपर मैं ये छोटे पर्ल लगा रही हूँ इनके किनारों के ऊपर। आप चाहें तो इनकी शेप नीचे की तरफ भी कर सकते हैं। ये मैं इनके ऊपर इस तरह छोटे बारीक पर्ल हैं ये लगा रही हूँ और इस तरह हमारा स्लीव का डिज़ाइन रेडी हो जाएगा। वन बाय वन करके आप सारी ट्रायंगल्स के ऊपर पर्ल लगा लें। मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। ओके, thank you. अल्लाह हाफिज़।